नमस्ते बच्चों, ग्रेड चार के Hindi कक्षा में आपका स्वागत है। हमारा पाठ है हमारे पहाड़। हमारे उद्देश्य हैं अनुच्छेद पठन तथा समझाना, वाक्य पूर्ति कराना और अंत में क्रिया का अभ्यास कराना। चलिए शुरू करेंगे। बच्चों, पुस्तक खोलिए और पृष्ठ सतानवे पर जाइए। आज हम इस भाग को एक साथ पढ़ेंगे, फिर मैं आपको एक एक वाक्य पढ़कर समझाऊंगी। यश। हाँ निखिल, सिंह पर्वत ग्रांपो पर्वतमाला में है। मुड़िया पहाड़ मोका पर्वतमाला में है। Piton de la Petite Rivière Noire Black River पर्वतमाला में है। आभा। सिंह पर्वत की आकृति सिंह जैसी है। निखिल और मुड़िया पहाड़ का रूप मनुष्य जैसा है। यश। तीनों पहाड़ मॉरिशस के ऊंचे पहाड़ हैं। अब मैं आपको एक एक वाक्य समझाऊंगी। यश बोल रहा है, हाँ निखिल, सिंह पर्वत ग्रांपो पर्वतमाला में है। क्या आपको पता है पर्वतमाला क्या है? चलिए देखते हैं। इसे पर्वतमाला कहते हैं। पहाड़ों का समूह पर्वतमाला कहलाता है। बच्चों, यश किस पर्वत के बारे में बोल रहा है? सिंह पर्वत। सिंह पर्वत कहाँ पाया जाता है? इस नक्शे पर देखिए। सिंह पर्वत यहीं पर है। कहाँ पर? ग्रांपो पर्वतमाला में है।
हम आगे पढ़ेंगे मुड़िया पहाड़ मोका पर्वतमाला में है। बच्चों, पहाड़ों का समूह पर्वतमाला कहलाता है। यहाँ पर देखिए मोड़िया पहाड़ का चित्र है। चलिए हम देखेंगे मोका पर्वतमाला कहाँ पर है। आपको पता है मोका पर्वतमाला कहाँ है? ध्यान से देखिए, मोका पर्वतमाला यहीं पर है। इसी में मुड़िया पहाड़ पाया जाता है। Piton de la Petite Rivière Noire Black River पर्वतमाला में है। देखिए बच्चों, यहाँ पर Piton de la Petite Rivière Noire पर्वत का चित्र है। चलिए हम देखेंगे कि ब्लैक रिवर पर्वतमाला कहाँ है। ध्यान से देखिए और ब्लैक रिवर पर्वतमाला को खोजिए। बच्चों, यहीं पर ब्लैक रिवर पर्वतमाला है। यहाँ पर मोका पर्वतमाला है, यहाँ पर गांपो पर्वतमाला है और यहाँ सावान पर्वतमाला है। पुस्तक में सावान पर्वतमाला का उल्लेख नहीं किया गया है, लेकिन आपको जानना चाहिए। आभा, सिंह पर्वत की आकृति सिंह जैसी है। बच्चों, आकृति का दूसरा शब्द है रूप। यहाँ पर आभा सिंह पर्वत के रूप के बारे में बता रही है, सिंह पर्वत की आकृति के बारे में बता रही है। चलिए हम सिंह पर्वत का एक चित्र देखते हैं। देखिए बच्चों, यहाँ पर सिंह पर्वत है और यहाँ पर सिंह का चित्र है। ध्यान से देखिए, दोनों की आकृति एक जैसी है, दोनों का रूप एक जैसा है। अब निखिल बोलेगा, और मुड़िया पहाड़ की आकृति मनुष्य जैसी है। बच्चों, मनुष्य का दूसरा शब्द है आदमी। बोलिए, मनुष्य आदमी। निखिल कह रहा है कि मुड़िया पहाड़ का रूप मनुष्य जैसा है, आदमी जैसा है। चलिए मुड़िया पहाड़ का चित्र देखिए। यहाँ पर एक आदमी का चित्र है। बच्चों, ध्यान से देखिए, मुड़िया पहाड़ की आकृति सच में मनुष्य जैसी है। यश, तीनों पहाड़ मॉरिशस के ऊंचे पहाड़ हैं। यश किन तीन पहाड़ों के बारे में बोल रहा है? चलिए देखते हैं। मुड़िया पहाड़, सिंह पर्वत और पितों de la Petite Rivière पर्वत। ये तीन पर्वत मॉरिशस के सबसे ऊंचे पर्वत हैं। अब हम कार्य की ओर बढ़ेंगे। पृष्ठ 102 पर जाइए। हम नंबर चार वाक्य पूर्ति पर काम करेंगे। पहले निर्देश पढ़ेंगे। नंबर चार उदाहरण के अनुसार पूरा कीजिए। भाग एक, भाग दो। सिंह पर्वत, मुरिया पहाड़, पुस पर्वत की आकृति अंगूठे जैसी है, सिंह जैसी है, मनुष्य जैसी है। पहला वाक्य हो चुका है। हम उदाहरण को देखेंगे। पढ़िए, सिंह पर्वत की आकृति सिंह जैसी है। आपको इन दो वाक्यों को पूरा करना होगा। यहाँ से चुनकर वाक्य की पूर्ति कीजिए। आपको याद है ना बच्चों, हमने किया था मुरिया पहाड़ की आकृति कैसी है, पुस पर्वत की आकृति कैसी है। अब सुधारेंगे बच्चों, मुड़िया पहाड़ की आकृति कैसी है?
मनुष्य जैसी है। चलिए एक चित्र देखेंगे। देखिए बच्चों, मुड़िया पहाड़ के पास एक मनुष्य का चित्र है, आदमी का चित्र है। चलिए उत्तर लिखते हैं। मुड़िया पहाड़ की आकृति मनुष्य जैसी है। तीसरा वाक्य, पुष्प पर्वत की आकृति कैसी है? अंगूठे जैसी है। चलिए एक चित्र देखते हैं। देखिए बच्चों, पुष्प पर्वत के पास एक अंगूठे का चित्र है। पुष्प पर्वत की आकृति अंगूठे जैसी है। चलिए उत्तर लिखेंगे। पुष्प पर्वत की आकृति अंगूठे जैसी है। बच्चों, आप अच्छी तरह से सुधारिए, फिर हम अगले कार्य की ओर बढ़ेंगे। पृष्ठ 104 पर जाइए, हम नंबर छह पर काम करेंगे। पहले निर्देश पढ़ेंगे। कोष्ठक में दिए गए शब्दों के उचित रूप लिखिए। उदाहरण, हम पहाड़ों की सुंदरता देखकर प्रसन्न होते हैं। कोष्ठक में क्रिया है देखना। क्रिया का उचित रूप लिखने के लिए चलिए देखते हैं कि क्या करना चाहिए। हम देखना क्रिया लेंगे, उसमें से न आ निकालेंगे, फिर कर जोड़ेंगे, हमारी क्रिया हो जाती है देख कर। देख प्लस कर, देख कर। हम पहाड़ों की सुंदरता देखते हैं और प्रसन्न होते हैं, इसीलिए क्रिया हो जाती है देख कर। बच्चों, चलिए हम इस कार्य को एक साथ कर लेते हैं। क, लड़की कहानी ब्लैंक सुनाती है। पढ़ना। क्रिया का उचित रूप लिखने के लिए हमें क्रिया में से न आ निकालना होगा, फिर कर जोड़ना होगा। हमारी क्रिया हो जाती है पढ़कर। लड़की कहानी पढ़कर सुनाती है।
ख, बच्चे गीत ब्लैंक प्रसन्न होते हैं। क्रिया का उचित रूप लिखने के लिए हम क्रिया में से न आ को निकालेंगे, फिर कर जोड़ेंगे, हमारी क्रिया हो जाती है गाकर। बच्चे गीत गाकर प्रसन्न होते हैं। ग, मौसी जी दुकान ब्लैंक कपड़े खरीदती हैं। जाना। क्रिया का उचित रूप लिखने के लिए हम क्रिया में से न आ निकालेंगे, फिर कर जोड़ेंगे, क्रिया हो जाती है जाकर। मौसी जी दुकान जाकर कपड़े खरीदती हैं। फूफा जी टोकरी ब्लैंक बाजार जाते हैं। क्रिया है लेना। क्रिया का उचित रूप लिखने के लिए हम क्रिया में से न आ निकालेंगे, फिर कर जोड़ेंगे, हमारी क्रिया हो जाती है लेकर। फूफा जी टोकरी लेकर बाजार जाते हैं। अंग। विमल हमेशा ब्लैंक पाठशाला जाता है। चलना। क्रिया का उचित रूप लिखने के लिए हम क्रिया में से न आ निकालेंगे, फिर कर जोड़ेंगे, हमारी क्रिया हो जाती है चलकर। विमल हमेशा चलकर पाठशाला जाता है। बच्चों, आज के लिए हम यहीं पर रुकेंगे। आप कार्य को अच्छी तरह से सुधारिए। नमस्ते।
धन्यवाद।